रामनगर में आफद बनकर बरस रही है बारिश और भारी बारिश से मोहन के पास पे पुल तूट गया है रानिखेत जाने वाले रास्ते पर ये पुल तूटा है पुल तूटने से लोगों की hepat भनकर बारिश बरस रही है भारी बारिश के वज़ акसので पुल भी तूट गया है रानिखेत जाने वाले रास्ते पर ये पुल बना हुआ है जो कि अब तूट गया है पुल तूटने से लोगों के आवजाही प्रभावित हो रही है कोड़द्वार के मालन में जबरदस्त बार का कहर देखने को मिल रहा है नदी पर बना वेकलपिक पुल पूरी तरह से डूब गया है और आवजाही बंद हो गई है बता दे कि पिछले साल मालन नदी पर बना पुल तूटने के बाद धह्यों पाइप से पुल बनाया किया था जो इसकी गुनवत्ता इतनी खराब थी कि मालन नदी के उफान में आते ही पुल धुस्त हो गया पईप से पुल नहीं बनता है, इसको उनको वकाइद में बीजी को देना चीड़े बंगाले जी गरूप को देना चीड़े, वो अफस को बनाती तो बहुत अच्छा रहता इसमें कभी वे तोट नहीं हो सकती थी, इतने पैसे जिने इसमें लगाए हैं, उतने पैसे में बीजी वाले इसको बना सकते थे, ये हमारा सोचना है अपना और हर जगा से इसी तरह के तस्वीरे सामने आ रही हैं, जहां पर सडकों पर भी जलबराब और इसके साथ ही जो पुल बने हुए हैं, वो भी लगतार तूटते जा रही हैं, ऐसे में संपर्क जगाओं का बना हुआ है शेहरों से, वो भी तूट रहा है अलमोडा में मुस्लधार बारिश का असर देखने को मिला है, अलमोडा हल्दवानी आइनच 109 बंद हो गया है, बोल्डर गिरने से आवजाही प्रभावित हुई है, प्रशाशन ने सतरक रहने की अपील की है अलमोडा से खबर जहां पर मुस्लधार बारिश का असर देखने को मिला, अलमोडा हल्दवानी आइनच 109 बंद हो गया है, बोल्डर गिरने से आवजाही प्रभावित प्रशाशन ने सतरक रहने की अपील भी की है अनावश्य रूप से सड़कों पर भी ना निकलें, आवागमन भी प्रतिवंदित रखें, और साथ यह भी अनरोद करना चाहता हूँ, सबी लोग सुरक्षित रहें और आज पास के लोग को भी सुरक्षित रखें, अगर किसी भी समस्य आती है, कोई भी आपदा की इस्ति काम में प्रिशाशन जोटा हुआ है, तो बता दे के प्रिशाशन की तरफ से लगतार कोशेश जारी है, जल से जल सड़क को खोला जा सके, जिसे की आवगमन एक बार फिर से शुरू किया जा सके, तो श्रीनरग बदिरनाथ हाईवे पर मलबा आगे रा और पथर गिरने से राजमार पर गाड़ियों के आवज रही बंद हो गई है, लबा जाम लगा हुआ है, सड़क खोलने के तमाम प्रियास किये जा रही है। जाते हैं, और जैसे जैसे आगे मांशून आगे गद्रीटी बढ़े की, उसके साथ-साथ जो भी तैयारियां की जानी है, वली हो अमारे आंग्दरिक जो हमारी समिरनचील एरियास हैं, जैसे गंसाली हैं, या फिर जो हमारे धनौल्टी छेतर के एरियास हैं, वहाँ पर भ जबी टीम्स को सेबुए ऍखे लिःक कर देका है, यह बड़ा गंगा का जलिस्तर बारिश से उफान पर हैं, गंगा नदी उफान पर हैं, ऑलख बचाफ टीम प्रूम पर हैं, बड़ा और देकी ठाम आनकी का माहल हैं चास्नि वर्जवार, वे लिए पशाषम लिए Isso लोगों को मना किया हुआ है लगतार बढ़ते जरस्तर से लोगों में भी धर्शत है रिशी केश्व से बड़ी खबर मुस्राधार बारिश से तडबंद ध्वस्त हो गया है तो पता देगी तडबंद का एक हिस्ता तुटने से हटक बचा हुआ है गौशाला को भी पहुँची खासी खशती 12 करोर की लागत से तडबंद बना हुआ था लेकिन अब ये ध्वस्त हो गया है तो रिशी केश्व से ये खबर जहां पर मुस्राधार बारिश की वज़े से तडबंद ध्वस्त हुआ तडबंद का एक हिस्सा तूटने से हटका मचा हुआ है गौशाला को भी खासी शती पहुँची है तो 12 करोर की लागत से ये तडबंद बनाया गया था और जिसका घर डाहा है वहाँ एक पशुपालक थी उनकी रोजी रोठी उनी से चलती थी और आज इसका जितना खाम्याजा जो भुगतना पड़ रहा है वो आम जनता को उस इनसान को भुगतना पड़ रहा है और मैं यह खुद चाहता हूं कि जो भी इसमें सिचेविविवाग के जितने भी करमचारी आपके जही जो मौके पर जो निरिक्षान करने आये थे एक्शन साब सब पर कानूनी कारवाई की जाए जो इसमें पर जो निर्मान किया गया था तो इसका पास्तार है जो इसके नीचे कोशावां में बंधी आइस थाल हो गई है पार में मुस्राधार बारिश का सितम जारी है आलम ये है कि जंजीवन अस्वेस्ट है नदिया उकफान पर हैं बोल्डर गिरने से भी हड़कम मचा हुआ है हाला कि प्रिशाशन का दावा है कि राहत बचाव टीम अलट मूर पर है और हर हालाद से नेपटने को तयार है आपकी स्क्रीन पर पांच तस्वीरे हैं अलमूरा में बारिश का दौर जारी है लिहाज़ा प्रिशाशन अलट मूर पर है और तरकाशी में नाले उफान पर आ गए हैं जो मुसीबत का सबब बने हुए हैं रोधर प्रियाग में अलकननदा नदी का जलसतर तेजी से रहा है लोग अवासिया मकान खाली करने को मजबूर हैं लोगों के घरों में भी पानी भर गया है चमोली में बोल्डर गिरने से बद्रिनात राजमार्क बंद हो गया है गोपेश्वर में भी नदियां उफान पर हैं और हालात बहुत डराने वाले हैं